दोस्तों, क्या आप भी गुड़हल के पौधे में ऐसी समस्या को फेस कर रहे हैं? क्या आपके गुड़हल के पौधे में भी ऐसे काले कीड़े आ गए हैं और कलियाँ नहीं बन पा रही हैं? मेरे इस गुड़हल के पौधे में सफ़ेद रंग के फूल खिलते हैं। मैंने इसको घना तो कर लिया, पर इसमें फूल तभी आएँगे जब इनमें से ये काले कीड़े मर जाएँगे और मेरे पौधे में बहुत सारे काले कीड़ों का अटैक हो गया है। क्या आपके पौधे में भी ऐसा हुआ है? तो आप मुझे मैसेज करके बताइए। हम इन काले कीड़ों को घरेलू नुस्खे के द्वारा भगा सकते हैं, मार सकते हैं, पर हमें देखभाल ध्यान से करनी पड़ेगी और हफ्ते में तीन बार इस लिक्विड को इस्तेमाल करना पड़ेगा अपने पौधे पे। तो मैं आज आपको बताऊंगी बहुत आसान घरेलू नुस्खा जिससे हम इन काले कीड़ों को मार सकते हैं और अपने पौधे में सुंदर सुंदर फूल खिला सकते स्प्रेयर में पाँच बूंदे सरसों के तेल की, आधा पाउच शैम्पू का और एक लीटर पानी को अच्छे से मिलाकर हमें शेक करना है।
अब एक
बहुत अच्छे से ये मिल जाना चाहिए। इससे ही हमारे पौधों के सारे कीड़े मर जाएँगे। अब हमें पौधे के हर जगह पर जहाँ पर कीड़े हैं वहाँ पर बहुत अच्छे से इसको स्प्रे करना है। एक एक पत्ते को पकड़कर जहाँ पर भी कीड़ा दिख रहा है उसकी स्टेम पे या जहाँ पे कलियाँ आनी है, हर जगह पे हमें बहुत अच्छे से स्प्रे करना है ताकि इसके सारे कीड़े मर जाएं। स्प्रे करने के बाद हमें इसको तीन दिन के लिए छोड़ना है। तीन दिन के बाद यही प्रक्रिया दोबारा से अपनानी है और फिर हम देखेंगे कि इसमें किस तरह का रिज़ल्ट आया है। पर मैं आपको गारंटी से कह सकती हूँ कि इसमें जो भी काले कीड़े हैं वो सब मर जाएंगे और हमारे गुड़हल के पौधे में सुंदर सुंदर फूल खिलने लगेंगे, जो आपके घर को देगा बहुत सुंदर और खूबसूरत look. Thanks for watching and subscribe to my channel.